प्राकरतिक आपदा बे मोसम बारिश से गीले हुए गेहों को खरीदा जाए कहा मध्यप springs티 प्रवक्ता अजय सिंह्यादूब Comes मदिपर्देश में प्राकरतिक आपदा बे मौसम बारिश से प्रदेश के अनेकों जिलों में गेहूं उपारजन केंद्रों के बाहर खलियानों में रखे हुए किसानों का गेहूं गीला हो गया है और अब किसान वो गेहूं लेके उपारजिन केंद्रों में जा रहे हैं, तो उपारजिन केंद्र के कर्मचारी किसानों से गीला गेहूं लेने से मना कर रहे हैं, हमारी सरकार से मांग है कि ततकाल निर्देश जारी करें, कि प्राकरतिक आपदा वे मौसम बारिश से जो भी ग किसानों गीला हुआ है, वो किसानों का खरीदा जाएगा, किसान संकत में है, Congress Party कमलनाच जी के नित्रत में किसानों के साथ खड़ी है, किसान बिलकुल ना घब रहें, पूरी Congress Party किसानों के लिए मैंधान में होगी। आपको बता दें मद्यप्रदेश के कही जिले में अपनी बारी में गेहू को बेचने का जो इंतिजार कर रहे हैं. उसे उनका गेहू गीला हो गिया है, जिससे उपारजन केंदर के कर्मचारी लेने से मना करना है, जो किसानों के साथ दोका है. इसलिए हमारी भाजपा सरकार से मांग है कि मध्यप्रदेश में बे मोसम बारिश में गीले हुए गेहु को किसानों से बिना रोक टोक के खरीद जाए। झाल लूए जाए।